हम हैं आज राजगीर में मगद की पुराणी राजधानी जो सोले महा जिनपत थे उनमें एक मगद सबसे बड़ा राच था जिसके राजा बिम्बी सार हुआ करते थे बिम्बी सार जब सिधार्द गौतम बुद्ध अपना घार छोड़के 29 साल की आयूम है आये तो सबसे पहले इस पहाड़ी पे चड़ते हुए पहुए पहुँचे बिम्बी सार को जब यह पता चला कि कोई ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही जादा आकरशक है बलिष्ट है बुद्धिमान है और वो एक प्रवजक यानि की घर से घर को त्याग कर और ग्यान की खोज में दराया हुआ है तो वो उससे मिलने के लिए सिधार्द गौतम से मिलने के लिए खुद यहाँ चल के आए जहां तक रथा सका वहां तक रथ उसके बाद में पैदल जब उनको यह पता चला कि सिधार्द गौतम बुद्ध एक खेतीय परिवार से बहुत बड़े खेती हर हैं और बड़ा नाम है तो उन्होंने उनको अपना आधा राजे पेस्टस किया कि आप मेरा आधा राजे ले लिए और ये सब सन्यास वन्यास प्रवज्य वरज्जा छोड़ दीजिए सिधार्द गौतम से जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि मैं द्रड निश्चे मेंने किया है मैं हर हलत में दुख और दुख के कारण का निवारन और निवारन का मार्ग खोजूँगा इस प्रितिग्या के साथ, इस प्रितिष्टा के साथ, इस कमिट्मेंट के साथ मैं यहां आया हूँ आपने मुझे आधा राज्य देने की पेशकर्ष की, मैं उसका बहुत आभारी हूँ जब बिम्भी सार को पता चला कि इनका निश्चय द्रड है, तो उन्हें का ठीक है जब आपको ग्यानपराथ हो, तो आप मेरे पास, मेरे अथित्य, मेरे राज्य में जरूर सुविकार करें, उन्होंने सुविकार किया, यहां बुद्ध सबसे पहले ग्यानपराथ का निगल आते हैं, वहां पढ़ा ही करते रहे, ज्यानपराथ नहीं हुआ, यह राजगीर बहुत इंपोरेंट है, यह शांती स्थूप है, जो गुरूजी चापान के फिलूजी गुरूजी ने अपनी एक शंखला, जो चैन, एक सांती स्थूप होगी, पूरे विस्व में जो चैन ह हैं, उसके तहत यह बना हुआ है, जब यह स्थूप यहां नहीं था, यह पूर्ट पूरी पहाड़ी होगी, और यहां बिम्बी सार की जेल भी है, यहां वो रत रुकने के साइन भी है, और यह पांच खूरस पहाड़ियों से ठका हुआ छेतर है, और बहुत सारी इसके वा आखो परेटक आते हैं, हर समय यहां रोनक वेती है, जीवन में एक वार राजगी जरूर आईए, क्योंकि जहां मैं चंकर्मन कर रहा हूँ, और जहां मैं घूम रहा हूँ, आप यकीन करें ना करें, मगर यहां विश्व गुरू, जगत गुरू, जगनात, बौदी सत्व, टथागत, सम्यक सम्बुद्ध, खुद रहा करते थे, और ऐसे ही चक्रवन किया करते थे, और यहां वो बहुत ज़्यदा सिक्षा लोगों दिया करते थे, दोनों उनके राइट और लेफ्ट जो सिस्षे थे, सारी पुत्र और मोगल लियान, वो यहीं अपने संजे पुत्र से सिक्षा प्राप करते थे, जो बाद में उनको छोड़के भगवान बुद्ध के साधिने में आए, और उनके सिस्षे बने, और भगवान बुद्ध की निर्वान प्राप के बाद सबसे पहले इसी जगे यहां एक सत्परणी गुफा भी है, इसी गुफा में यह साथ सब महातक लगातार संगायन हुआ था, जो बिम्मी सार के पुत्र अजास सत्रु ने, जिसका प्रवंद किया था, बहुत बड़ा मंदब बना था, पहली बार जो तिर्पीटक है, वो यहीं पे उसका बंधन हुआ था, तिर्पीटक का बंधन, सुत्तों का बंधन, सु नलंदा जिला बिहार से